Welcome to PW only IAS. स्वागत है आप सभी लोगों का current affairs के हमारे आज के सेशन में। आज 18th ऑफ जनवरी 2024 है, तो आइए देख लेते हैं कि ऐसे कौन से इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं जो आज हमें कवर करने हैं। कई सारे इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं जिन पर आज हमारी चर्चा होगी और वो सभी आर्टिकल्स यहाँ पर आपके सामने हैं। तो इन आर्टिकल्स को विस्तार से हम डिस्कस करेंगे, देखेंगे। आप में से सभी लोगों ने ज्वाइन कर लिया है। I can see you all. Yash, Dhanjeet, Krishna, Ranjan, Shivanshi, Saumya, Dhanjeet, Kabin, Sanjana, Satyabhama, Hemendra, Nayan, Satyabhama. Okay, Hemendra ने पहले ज्वाइन कर लिया था ना, प्रियांजलि और कई सारे आप लोगों ने ज्वाइन कर लिया है। चलिए तो फिर अपने सेशन की शुरुआत करते हैं। As I told you कि lot of articles are there that we are going to discuss today, but before that we need to have a look over the front page और the headlines of the Hindu. The Hindu को आप ओपन करते हैं तो यहाँ पर वही मामला बिल्कुल हाईलाइटेड है जिसमें ईरान ने अटैक्स किए हैं किसके ऊपर, पाकिस्तान के ऊपर। तो ईरान का जो अटैक पाकिस्तान के ऊपर हुआ उसको रिस्पॉन्ड किया है यहाँ पर पाकिस्तान ने, और उनके जो एनवॉय थे उनको पाकिस्तान ने वापस बुला लिया है ईरान से। ये पूरा जो मामला है उसमें एक स्ट्राइकिंग फैक्ट ये रहा कि हमारे जो फॉरेन मिनिस्टर हैं एस जयशंकर जी, वो ईरान की विज़िट पर गए। उस विज़िट से वो लौट कर आए और उसके अगले ही दिन पाकिस्तान के जो टेरर कैंप्स थे उनके ऊपर ईरान ने अटैक कर दिया। अब यहाँ पर एक आर्ग्यूमेंट ये भी निकल के आ रहा है कि क्या ईरान इन्फ्लुएंस रहा इंडिया से इस अटैक में, क्या ये कोई प्लानिंग का नतीजा है, कोई बातचीत हुई है। हालांकि देखो, एक और आर्टिकल आपको the hindu में आज ही मिलेगा जिसमें इंडिया ने साफ-साफ कहा कि हम डिफेंड करते हैं, हम सपोर्ट करते हैं ईरान को जो उन्होंने टेरर के अगेंस्ट में ये कार्रवाई की है। ये जो पूरा मामला था उसमें मतलब एस जयशंकर जी गए और उसके अगले दिन ये अटैक ईरान ने पाकिस्तान के ऊपर किया। 8 जो ड्रोन्स थे वो एक्सप्लोजिव्स लेकर जाते हैं और वहाँ पर कुछ टेरर कैंप्स के ऊपर उनको अटैक कर देते हैं। और ये हिंटरलैंड में था, ऐसा नहीं है कि आ, बिल्कुल बॉर्डर किनारे पर या बिल्कुल नज़दीक में ईरान ने अपने पास में ये अटैक किया हो। टेरर कैंप्स को टारगेट करते हुए उन्होंने काफ़ी अंदर जाकर ये अटैक किया था। पाकिस्तान का कहना है कि ये उनकी जो टेरिटोरियल सॉवरेनिटी है उसके अगेंस्ट है। पाकिस्तान काफ़ी नाराज़ है, गुस्से में है। उनका ये कहना है कि ये एक अनप्रोवोक्ड अटैक था और ये ब्लैटेंट वायलेशन है उनके एयर स्पेस का। बताया ये जा रहा है कि इस पूरे अटैक में दो बच्चों की मौत हुई है, दो महिलाएं और एक बच्ची घायल भी हुई है। तो ट्यूसडे की ये जो स्ट्राइक थी बलूचिस्तान का जो प्रोविंस है जो ईरान से लगता है, इसके बाद डिप्लोमेटिक टेंशन्स ईरान और पाकिस्तान के बीच में काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई हैं, टेंशन्स बढ़ गई हैं, सिचुएशन ख़राब हो गई है। ईरान का ये कहना है कि वहाँ पर कुछ टेरर ग्रुप्स हैं जो बलूचिस्तान में काफ़ी एक्टिव रहते हैं और ईरान का वो हिस्सा जो बलूचिस्तान का पार्ट बनता है या वहाँ पे जो बलूच एरिया है उसे ये कुछ जो आतंकवादी हैं वो ईरान से अलग करने के एफर्ट्स लगातार करते रहते हैं। अगर हम यहाँ पर देखें तो उनका तो साफ ये कहना है कि जो मिलिटेंट ग्रुप है जो पाकिस्तान से ऑपरेट करता है जिसका नाम है जैश अल अदल, ये जो जैश अल अदल एक आतंकवादी संगठन है जो पाकिस्तान में बेस्ड है, ये बिल्कुल उसी तरीके से सेसेशनिस्ट एक्टिविटीज़ कंडक्ट करते हैं ईरान में। उनका जो बलूचिस्तान वाला रीजन है, जैसे बलूचिस्तान का एक हिस्सा तो आपको पाकिस्तान में मिलता है, बिल्कुल वैसे ही एक रीजन आपको ईरान में भी मिलता है। तो वो जो सेसेशनिस्ट एक्टिविटी जैसे वो लोग यहाँ पे कश्मीर में करते हैं वैसे ही वहाँ पे जाके ईरान में भी करते हैं। तो देखो पाकिस्तान तो ट्रेंड है इस काम में, मतलब पड़ोसी देशों में आतंकवादियों को भेजना, वहाँ पर अलगाववादी जो भावना है उसको भड़काना, अटैक्स करना, ये सब पाकिस्तान करता रहता है, वो पाकिस्तान उसमें एक्सपर्ट है। लेकिन अब दिक्कत यह है ना कि पाकिस्तान पहले अकेले करता था, अब पाकिस्तान को लोग रिस्पॉन्ड भी करने लग गए हैं, तो ये चिल्लाते रहते हैं, इनको बुरा भी लगता है। तो खैर ये तो पूरा मामला बिल्कुल फ्रंट पेज पर आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा the hindu में। बिल्कुल आप आगे जाओगे तो नौवें दसवें, इनफैक्ट पेज नंबर 18 पर, नहीं चलिए ठीक है, नौवें या दसवें पेज के ऊपर आपको एक और आर्टिकल मिलेगा, एंड that is कि इंडिया डिफेंड करता है ईरान के स्टैंड को, जो उनकी पोजीशन है कि वो आतंकवाद के अगेंस्ट में कार्रवाई कर रहे हैं। उन्होंने अटैक किया पाकिस्तान के ऊपर ताकि वो अपनी टेरिटोरियल सॉवरेंटी को मेंटेन कर सकें और जो मिलिटेंट बेसिस हैं पाकिस्तान से जो ऑपरेट होते हैं उनको काउंटर कर सकें। तो ये बिल्कुल सही है और इंडिया इस मामले में ईरान के साथ खड़ा मिलेगा। At the same time Pakistan के अगेंस्ट में अगर कोई कार्रवाई होती है जो कि आतंकवाद के खिलाफ है, तो आतंकवाद देखो इंडिया का भी बड़ा मुद्दा है, तो आतंकवाद के ऊपर कोई भी जो कार्रवाई होगी उसमें इंडिया हमेशा साथ देगा ईरान का। तो ये आर्टिकल भी आपको the hindu में ही देखने को मिलता है। तो ये तो पूरा आर्टिकल रहा ही। एट द सेम टाइम एक आर्टिकल यहाँ पर देखो हेट स्पीच के बारे में है, इंसाइटमेंट टू वायलेंस के बारे में है। हालांकि इसका आर्ग्यूमेंट कुछ डिफरेंट है। महाराष्ट्र में कुछ जगहों पर हमें पता है कि 22 जनवरी को, 22 जो जनवरी है काफ़ी सिग्निफिकेंट डेट है, ट्वेंटी सेकेंड ऑफ जनवरी। इस दिन अयोध्या में भगवान राम के मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा होनी है। सिंपली सेइंग मंदिर को इस दिन इनॉग्रेट भी किया जा रहा है हमारे प्राइम मिनिस्टर के द्वारा। और कई सारे राज्य हैं जहां पर इसके लिए हॉलीडेज़ डिक्लेयर किए गए हैं, लिकर का बैन डिक्लेयर किया गया है। जो प्राइम मिनिस्टर हैं वो एक स्पेशल सेरेमोनियल ओकेशन को भी, मतलब एक रिचुअल है उसको भी फॉलो कर रहे हैं जिसमें वो एक टाइम का खाना खा रहे हैं। अलग-अलग जगह पर भी रिलीजियस एक्टिविटीज़ आगे बढ़ रही हैं। ऐसी ही कुछ रिलीजियस एक्टिविटीज़ जो हैं वो महाराष्ट्र में भी कंडक्ट करवाई जा रही हैं। तो उसके अगेंस्ट में कुछ प्लीज़ डाली गई थी कि ये जो पूरी एक्टिविटी है इसमें हो सकता है हेट स्पीच देखने को मिले, इसलिए इस स्पीच को हमें यहाँ रोक देना चाहिए। बट यहाँ पे जो सुप्रीम कोर्ट है उसने ऑर्डर किया है और वो ऑर्डर जो था वो महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़ के पुलिस को दिया गया है, लोकल अथॉरिटीज़ को दिया गया है। उनसे कहा गया है कि देखो जो रिलीजियस रिचुअल्स होने वाले हैं 22 जनवरी और उसके आसपास, उन्हें नहीं रोका जाएगा, वो तो होंगे, लेकिन इस दौरान किसी भी तरीके की मिस हैपनिंग ना हो, इसके लिए पुलिस को बिल्कुल निगाह रखनी होगी। हेट स्पीच और किसी भी तरीके के वायलेंस के इंसाइट करने के एफर्ट को नज़रअंदाज ना किया जाए, कड़ी कार्रवाई की जाए। हेट स्पीच में ऐसा होता है कि आप किसी रिलीजियस कम्युनिटी, किसी कास्ट ग्रुप या किसी भी ग्रुप ऑफ लोगों के अगेंस्ट में कुछ ऐसी बातें करते हैं जिससे वायलेंस के बढ़ने की संभावना हो और अल्टीमेटली ये कई बार सिचुएशन को बिगाड़ देता है, लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन क्रिएट कर देता है। ऐसी किसी भी स्पीच को हेट स्पीच का दर्जा दिया जाता है। तो ऐसी स्पीचेस को रोकना सोशल जो सॉलिडेरिटी है उसे मेंटेन करने के लिए बहुत ज़रूरी होता है। तो सुप्रीम कोर्ट का ये जो ऑर्डर है इसके बारे में आपको फ्रंट पेज पर, in fact I will say not on front page, बल्कि बीच में किसी एक पेज पर आपको ये न्यूज़ मिल जाएगी। तो चलिए, ये तो न्यूज़ जो है वो है। यहाँ पर आप देखो उड़ान जो है वो रिलीज़ हो चुकी है, तो 15 जनवरी को 3 बुकलेट्स आ चुकी हैं मेडवल, एंशिएंट और आर्ट एंड कल्चर की। बाकी थर्टी फर्स्ट ऑफ जन को आ जाएंगी। फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल है, क्यूआर कोड स्कैन करो और जाके डाउनलोड करके अपनी पढ़ाई पर लग जाओ। चलिए, जो यहाँ पर हम first article full fledge manner में डिस्कस कर रहे हैं that is about Kolam tribe. Central government जो इंडिजीनियस पॉपुलेशन है उसको बचाने के एफर्ट्स कर रही है और इसी रेफरेंस में हमने एफर्ट किया है कि जो कोलम ट्राइब है हम उसे बचाएं। इसे प्रमोट करने के लिए, उनकी सिचुएशन को और बेटर बनाने के लिए जनजातीय आदिवासी न्याय महाअभियान शुरू किया गया है। फोकस किया जाएगा इस ट्राइबल ग्रुप की हेल्थ और एजुकेशन के ऊपर। कोलम ट्राइब की अगर हम बात करते हैं, पीडीएफ मयंक का पूछना है कि वो कहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। मयंक, इस सेशन के लास्ट में मैं आपको एक क्यूआर कोड दिखाऊंगा, आप उसको स्कैन करके या जो एड्रेस दिया गया उसको टाइप करके मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा। वहाँ पर सेशन के जस्ट बाद पीडीएफ अपलोड हो जाती है, आप उसे वहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। ठीक है, चलिए आपका आंसर मैंने दे दिया। कोलम ट्राइब के बारे में बात करते हैं। ओके, कोलम ट्राइब की जब हम बात करते हैं तो मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र के, आंध्र प्रदेश के कुछ हिस्सों में आपको कोलम ट्राइब देखने को मिलती है। इन्हें दर्जा दिया गया है पार्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप का, पीवीटीजी। महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश दोनों में ही ये पीवीटीजी हैं। पीवीटीजी क्या होते हैं मैं आपको बताऊंगा। ये हिस्टोरिकली जो गोंड ट्राइब के लोग हैं ट्वेल्थ सेंचुरी के बाद से ही उनके लिए प्रीस्टली फंक्शंस परफॉर्म किया करते हैं। सीधे सीधे कहूँ तो गोंड ट्राइब के लिए लोग जो कोलम ट्राइब के हैं वो पुजारी का काम किया करते हैं। वैसे तो इनकी अपनी एक ओरिजिनल लाइफस्टाइल हुआ करती थी, लेकिन चूंकि गोंड्स के बीच में ये काफ़ी लंबे समय से रहते आए हैं तो धीमे धीमे इन्होंने जो गोंड ट्राइब के लोग हैं उनकी लाइफस्टाइल को ऑप्ट कर लिया है। कई सारे क्लैंस आपको मिलेंगे कोलम ट्राइब में, जैसे कि चलदेवा, पचदेवा, पचदेवी, सहदेवी या फिर सतदेव। और ये ये जो अपने क्लैन का नाम है उसे एज ए टाइटल भी यूज़ करते हैं। अपने नाम के सामने वो उस टाइटल को ऐड कर लेते हैं। सिंपली सेइंग मेरा नाम यूँ तो देवेंद्र दुबे है, लेकिन अगर मैं कोलम ट्राइब से बिलोंग करता तो मेरा नाम देवेंद्र चलदेवी हो सकता था, देवेंद्र पचदेवी हो सकता था, देवेंद्र सहदेवी या सतदेवी भी हो सकता था, डिपेंडिंग कि मैं किस क्लैन से बिलोंग कर रहा हूँ। ठीक है, चलिए पैरेलली देखिए कोलम ट्राइब की अगर मैं बात करता हूँ तो ये लोग सेम क्लैन में जो मैरिज है उसको प्रोहिबिट करते हैं। ये पूरी ट्राइब को, या समझिए जैसे कि मैं कह रहा हूँ ये कई सारे क्लैंस हैं ना, जैसे सचदेवी या चलदेवी क्लैन है तो वो उसे एक फैमिली की तरह मानते हैं, तो वो उसी सेम क्लैन में जो शादी है उसको अलाउ नहीं करेंगे। ऐसा माना जाएगा कि आप जैसे एक फैमिली में ही शादी कर रहे हों, तो सेम फैमिली में जैसे शादियां नहीं हो सकती वैसे ही सेम क्लैन में कोलम ट्राइब के लोग शादियां अलाउ नहीं करते और अपने क्लैन का नाम सरनेम के तौर पे इस्तेमाल करते हैं। पैट्रीलिनियल सिस्टम है, मतलब जो फैमिली की लिनिएज है वो पिता के नाम से आगे बढ़ती है। ये ट्रेडिशनली फार्मर्स, फॉरेस्ट वर्कर्स या शिफ्टिंग, मतलब इस तरीके से काम करते हैं। पहले तो देखो शिफ्टिंग कल्टीवेशन वगैरह परफॉर्म करते थे, लेकिन अब कहाँ शिफ्टिंग कल्टीवेशन का समय रह गया है। ये एक द्रविडियन लैंग्वेज बोलते हैं जिसे कोलमी कहा जाता है। ऐसा नहीं खाली कोलमी बोलते हैं, मराठी, तेलुगु और गोंडी लैंग्वेज भी ये बोलते हैं। लिखने के लिए देवनागरी स्क्रिप्ट का ही इस्तेमाल करते हैं। अब वही एक बात कि पीवीटीजीज क्या होते हैं, पार्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप। देखिए जो हम, हमारे यहाँ बहुत सारे ट्राइब्स हैं, लेकिन कुछ ट्राइब्स जो है ना वो बहुत ज़्यादा वल्नरेबल हैं। बहुत ज़्यादा वल्नरेबल होने का मतलब ये है कि जो मेन स्ट्रीम सोशल सिस्टम है वो उससे ना तो कनेक्टेड हैं और ना ही उससे कनेक्ट होने में इंटरेस्टेड हैं। इसके लिए वो कई सारी बेसिक जो सोशल एमिनिटीज़ हैं उनसे दूर रह जाते हैं। हमारी responsibility as a civil society, as a government ये बनती है कि हम उन्हें मेन स्ट्रीम में लेकर आएँ और उनकी क्वालिटी ऑफ लाइफ को इम्प्रूव करें। और ऐसे ट्राइबल ग्रुप्स के ऊपर हमें विशेष रूप से ध्यान देना पड़ता है। हमें किसके ऊपर विशेष रूप से ध्यान देना है, इसे डिसाइड करने के लिए हमने कुछ ग्रुप ऑफ ट्राइब्स को चुन रखा है और हम उन्हें कहते हैं पार्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप्स। अब ऐसे ट्राइबल ग्रुप्स जो बहुत ही ज़्यादा पिछड़े हुए हैं, जो सोशल सिस्टम से बहुत ज़्यादा दूर हैं, उन्हें हम पीवीटीजी का दर्जा देते हैं। लेकिन कैसे डिसाइड करते हैं कि कौन पीवीटीजी है कौन नहीं है? प्रिमिटिव ट्रेट्स, ये अभी भी जैसे पुराने ज़माने में ह्यूमन सिविलाइजेशन रहा करती थी, हंटिंग गैदरिंग किया करती थी, वैसे ही रहते हैं। ज्योग्राफिकल आइसोलेशन, पहाड़ों पे रहते हों, जंगलों में रहते हों और शहरों या बाकी के अर्बन एरियाज़ में ना आना चाहते हों। लो लिटरेसी, बहुत पढ़े लिखे ना हो। पॉपुलेशन ग्रोथ निगेटिव हो, यानी कि इनकी पॉपुलेशन कम हो रही हो। ये अभी भी हंटिंग के ऊपर रिलाय करते हों और इनकी जो टेक्नोलॉजी है वो प्री एग्रीकल्चरल लेवल की हो, मतलब ये हंटर या गैदरर हों। तो ऐसी ट्राइबल ग्रुप्स को हम लोग पीवीटीजी का दर्जा दे देते हैं। जंगलों में ये जो नॉन टिम्बर फॉरेस्ट प्रोड्यूस होता है उसका इस्तेमाल करते हैं। नॉन टिम्बर देखो हो जाता है लकड़ी, तो लकड़ी के अलावा बहुत सारे फ्रूट्स मिलती हैं, वेजिटेबल्स मिलते हैं, हर्ब्स मिलते हैं, जिनका इस्तेमाल वो करते हैं, तो उसे नॉन टिम्बर फॉरेस्ट प्रोड्यूस कहा जाता है। और कई बार देखिए इसीलिए कई तरीके की बीमारियों से भी सफ़र करते हैं। इनकी इन प्रॉब्लम्स को दूर करके उन्हें मदद देने के लिए ये एफर्ट्स किए जाते हैं। ठीक है, तुषार, ऐसा नहीं है कि वो ज्वाइन नहीं करना चाहते तो हम उन्हें क्यों ज्वाइन करवाएं। अगर वो ज्वाइन नहीं करना चाहते तो कोई दिक्कत नहीं है, हमें उन्हें ज़बरदस्ती ज्वाइन करवाने की ज़रूरत नहीं है। हमें वो जहाँ पर हैं वहीं पर उन्हें बेसिक सर्विसेज देनी है। अगर वो जंगलों में रहते हैं, वो एरिया आइसोलेटेड है, हम वहाँ पर अगर पॉसिबल हो तो सड़क बनाएं, उनके लिए अच्छी पानी की व्यवस्था करें, उनको फाइनेंशियल सिस्टम से जोड़ें ताकि उन्हें मदद मिल सके। तो जो मदद लेना चाहते हैं उन्हें मदद दी जाए, ठीक है। उन्हें ऐसा नहीं है कि लाके शहरों में बसाया जाए, वो जहाँ रहते हैं वहीं पर उन्हें सर्विस दो। कैसे शुरुआत हुई ये पीवीटीजीज को डिसाइड करने की? 1973 में एक ढेबर कमीशन बनाया गया था। उन्होंने कुछ ट्राइबल्स को चुना और उन्हें दर्जा दिया प्रिमिटिव ट्राइबल ग्रुप का। 1975 में हमने 52 ट्राइबल ग्रुप्स को आइडेंटिफाई किया और उन्हें हमने प्रिमिटिव ट्राइबल ग्रुप का दर्जा दे दिया। 1993 में हमने इसमें 23 और ट्राइब्स को कनेक्ट किया, ऐड कर दिया। 2006 में, छह में, 2006 में फाइनली जो प्रिमिटिव ट्राइबल ग्रुप्स थे यानी कि पीटीजी, उनका नाम बदल के पीवीटीजी कर दिया गया, यानी कि पार्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप। लगभग 2.8 मिलियन पीवीटीजीज हैं जो 75 ट्राइब से बिलोंग करते हैं, 18 स्टेट्स और यूटीज में रहते हैं। उड़ीसा, मध्य प्रदेश, आंध्र प्रदेश, जिसमें तेलंगाना भी आ जाएगा, ये कुछ ऐसे राज्य हैं जहां पर आपको ज़्यादातर पीवीटीजी मिलेंगे, ठीक है। नाउ उड़ीसा का जो सौरा कम्युनिटी है वो लार्जेस्ट पीवीटीजी ग्रुप है इंडिया का, जिनके 5,35,000 मेंबर्स हैं जो कि पीवीटीजी में ही आते हैं, ठीक है, बिल्कुल वैसे ही। चलिए, हमारा जो अगला आर्टिकल है वो ग्रीनलैंड में जो आइस कम हुआ है उसके एक सर्वे के बारे में है, उसकी एक जानकारी के बारे में है। क्लाइमेट चेंज हो रहा है, ग्रीनलैंड की जो आइस शीट्स हैं वो पिघल रही हैं। जब ये आइस शीट्स पिघलती हैं तो ये समंदर में पानी को ऐड कर देती हैं, जिससे जो वाटर टेबल है वो इंक्रीज हो जाता है। अभी तक हमारी जो थॉट था, हमारी जो प्रीवियस स्टडीज थी, उनके अकॉर्डिंग पिछले दो डिकेड्स में यानी कि पिछले 20 सालों में लगभग 5000 गीगाटन जो आइस है हम उसे खो चुके हैं, और 5000 गीगाटन जो हमने आइस खोया है उससे वाटर टेबल काफ़ी इंक्रीज हो गया है। लेकिन हाल में जो सर्वे किया गया उसमें लगभग 2,40,000 सैटेलाइट इमेजेस हमने कलेक्ट की, और ये जो पूरा सर्वे किया गया ये 1985 से 2022 के बीच में किया गया। हमें इसमें ये समझ में आया कि नासा का जो जेट प्रोपल्शन लेबोरेटरी है ना, वहाँ के जो ग्लेशियोलॉजिस्ट हैं, जो ग्लेशियर्स की स्टडी करते हैं, उन्होंने इस पूरे सर्वे को कंडक्ट किया। उन्होंने ये कहा कि जो हमारा पहले का सर्वे था कि हमने 5000 गीगाटन आइस शीट्स को खोया है, वो सर्वे ठीक है, लेकिन एक्चुअली में ये सर्वे फॉल्टी है। ये जो आइस शीट्स हमने खोई हैं वो 6000 गीगाटन की हैं।
एक गीगाटन का मतलब होता है एक बिलियन टन, मतलब कि जो हम पहले सोचते थे एक्चुअली में आइस शीट्स उससे 20% ज्यादा गल चुकी हैं और वो ऐड कर रही हैं वाटर, पानी को, और वाटर टेबल इंक्रीज कर रही हैं। तो 5000 गीगाटन हमारा पहले का एक इवैल्यूएशन था और रीसेंट स्टडी कहती है नहीं 1000 गीगाटन और हमने आइस शीट्स को खोया है जो हमारे कैलकुलेशन में नहीं है। ग्रीनलैंड की जो आइस शीट्स हैं वो लगातार पिघलती चली जा रही हैं। इसके बारे में जर्नल नेचर में भी एक प्रॉपर न्यूज़ पब्लिश की गई थी जिससे पानी का लेवल बढ़ रहा है और ये पानी का लेवल जो बढ़ रहा है ये क्लाइमेट चेंज का एक विजिबल इंपैक्ट है जो हमारे सामने है। तो the hindu में ये न्यूज़ आपके लिए है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। हमारा जो अगला आर्टिकल है वो पोस्ट ट्रॉमेटिक स्ट्रेस डिसऑर्डर यानी कि पीटीएसडी के बारे में है। अभी हाल ही में एक स्टडी आई जिसमें कहा गया कि जो लोग पोस्ट ट्रॉमेटिक स्ट्रेस डिसऑर्डर से परेशान होते हैं उनकी ब्रेन का जो एक हिस्सा है जिसे सेरेबेलम कहा जाता है उसमें हमें ग्रे और व्हाइट मैटर दोनों का वॉल्यूम जो है वो कम मिलेगा। ये एक फिजिकल इंपैक्ट देखने को मिलता है मेंटल ट्रॉमा का। हमें ऐसा लगता है कि जो मेंटल ट्रॉमा है वो मेंटली ही अफेक्ट करता है, ऐसा नहीं है। मेंटल ट्रॉमा आपको फिजिकली भी प्रभावित करता है। जैसे ये ह्यूमन ब्रेन है, ह्यूमन ब्रेन के कई सारे हिस्से होते हैं। इसमें ये जो पर्पल कलर का हिस्सा दिख रहा है जिसे मैं मार्क कर रहा हूं, इस हिस्से को कहा जाता है सेरेबेलम। यहां पर आपको ग्रे और व्हाइट मैटर कम मिलेगा अगर कोई व्यक्ति पीटीएसडी यानी कि पोस्ट ट्रॉमेटिक स्ट्रेस डिसऑर्डर से प्रभावित है तो। अब सवाल यह है कि ये पीटीएसडी है क्या? वाटर टेबल का मतलब होता है सी लेवल राइज। बिल्कुल श्रीवास्तव, आप यही सही समझ रहे हो आप, ठीक है। मेंटल हेल्थ कंडीशन है PTSD, post traumatic stress disorder. कोई व्यक्ति जिसने कोई ट्रॉमा फेस किया हो, जैसे कि वो किसी वॉर का हिस्सा रहा हो, उसने कोई वायलेंस देखा हो, उसके घर में मारपीट होती हो, उसने बचपन बचपन से ही अब्यूज देखा हो, कोई डिजास्टर फेस किया हो, आपके अंदर उस चीज का डर होता है। आप भरोसा करो, अगर आप ऐसा कोई सिचुएशन अपने सामने फेस करोगे, जो अचानक से डर आपके मन में आएगा वो सालों आपके अंदर रहेगा। फिर आप उस डर के साथ जीने लग जाते हो, वो ट्रॉमा आपकी लाइफ को इंपैक्ट करने लग जाता है और वो आपकी जिंदगी का हिस्सा बन जाता है। इसमें सिम्टम्स की बात करें तो वो मेमोरी आपको बार बार फ्लैशबैक में आपके सामने आएगी, आपको रात में बुरे सपने आएंगे और वो ट्रॉमा बार बार आपको याद आएगा और आप घबरा से जाओगे। आप ऐसे किसी भी व्यक्ति या ऐसे किसी भी प्लेस को अवॉइड करोगे जो उस घटना की आपको याद दिलाता हो। जैसे सपोज करिए कि बचपन में कोई आपको बहुत तेजी से बिना बात के थप्पड़ मार देता हो, और वो थप्पड़ इतने फ्रिक्वेंटली आपको मारे जाते हों कि उन थप्पड़ों का खौफ आपके अंदर हो, डर हो। उसके बाद अचानक से अगर कोई व्यक्ति आपके सामने अपने हाथ को आपकी तरफ लेकर आएगा, आप डर जाएंगे। आपको ऐसा महसूस होगा जैसे कोई आपको थप्पड़ मारने वाला है। तो वो डर आपके अंदर बस जाता है। वो जो ट्रॉमा होता है वो एक मेंटल हेल्थ कंडीशन बन जाती है और उसे ही कहा जाता है पोस्ट ट्रॉमेटिक स्ट्रेस डिसऑर्डर। तो आप किसी भी ऐसे व्यक्ति से अगर कोई आपको बोल देगा अचानक से कि अभी मैं तुमको एक थप्पड़ मार दूंगा, आप ऐसे व्यक्ति से झगड़ जाएंगे और कहेंगे कि चुपचाप यहां से दूर हट जाओ और मेरे पास वापस से मत आना। कोई भी ऐसा प्लेस जहां पर आपको उस इंसिडेंट की याद आ जाए, आपका थॉट और मूड हमेशा निगेटिव रहेगा और आप लोगों से डिटैच महसूस करेंगे। ये एक बहुत ही बुरी कंडीशन होती है। ऐसी कंडीशन में आपकी जो डेली लाइफ होती है, क्वालिटी ऑफ लाइफ होती है, वो प्रभावित हो जाती है। नाउ ऐसी कंडीशन को इंप्रूव करने के लिए ट्रीटमेंट ज़रूरी होता है। साइकोथेरेपीज होती हैं, मेडिकेशंस होते हैं, या फिर दोनों। दोनों की मदद से किसी भी व्यक्ति को पोस्ट ट्रॉमेटिक स्ट्रेस डिसऑर्डर से निकाला जाता है। डिस्ट्रेस, डिसेबिलिटी और सोसाइटल बर्डन, इन तीनों से निजात दिलाने के लिए ज़रूरी है। सो, ये जो पार्ट है जिसकी हम बात कर रहे थे सेरेबेलम, ये ह्यूमन ब्रेन का बहुत इंपॉर्टेंट हिस्सा होता है और ये हमारी बॉडी के मूवमेंट और कंट्रोल जो होता है, बैलेंस होता है, उसको मेंटेन करता है। तो ये तो पूरा आर्टिकल हमने इस बारे में डिस्कस कर लिया। Now going towards next article, जो हमारा अगला आर्टिकल है वो बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व के बारे में है। यहाँ पर एक बार फिर से एक जो टाइगर है उसकी मौत हो गई है। तो बिग कैट टाइगर की यहाँ पर जो मौत हुई है, I will say चीता। चीता जो हमने अफ्रीका से इंडिया में री इंट्रोड्यूस किए थे, उनकी धीमे धीमे मौत हो रही है और बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व में ये दूसरे चीता की मौत है। अब यहाँ पर देखिए, धामोखर जो रेंज है, इनफैक्ट सब एडल्ट टाइगर था जिसकी मौत हुई है। जो कॉज ऑफ डेथ है उसके बारे में हमें पूरी जानकारी नहीं है, ठीक है। नाउ ये जो बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व है, एक्चुअली में टाइगर की मौत हुई है, not cheetah. This is the death of tiger. ये न्यूज़ में आया था बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व। ये उमरिया डिस्ट्रिक्ट में है, मध्य प्रदेश में, विंध्यन हिल्स में मिलेगा। 1968 में इसको नेशनल पार्क का दर्जा मिला था और ये टाइगर रिजर्व बन गया था 1993 में। अभी यहाँ पर दूसरे टाइगर की मौत हुई है। तो बांधवगढ़ फोर्ट जो है उसी के नाम पर इसका नाम बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व रख दिया गया है। टोपोग्राफी की बात करते हैं तो आपको स्टीप रिजेस मिलेंगी, फॉरेस्ट मिलेगा, ओपन मेडोज भी मिलेंगे। फ्लोरा में आपको साल के पेड़ मिलेंगे, बम्बू मिलेगा, साज, धावरा, तेंदू, अर्जुन, आंवला, पलास, ये कई सारे पेड़ मिलेंगे। फौना की बात करते हैं तो हमें चीतल, सांभर, बार्किंग डियर, Tiger, leopard, wild dog, wolf, jackal, ये सब मिल जाएंगे। टाइगर डेंसिटी इंडिया में अगर किसी भी प्रोटेक्टेड एरिया में सबसे ज़्यादा है तो वो है बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व। यहाँ पर आपको टाइगर्स की डेंसिटी सबसे ज़्यादा मिलेंगी। ठीक है, नाउ गोइंग अहेड, हमारा जो अगला आर्टिकल है वो टेंथ शेड्यूल के बारे में है। महाराष्ट्र की असेंबली में एक मुद्दा काफ़ी लंबे समय से गहराया हुआ है, 18 महीने अराउंड बीत चुके हैं, डेढ़ साल बीत चुके हैं, जब शिवसेना का एक फ्रैक्शन अलग हो गया। टू थर्ड से ज़्यादा जो लोग थे, एमएलएस थे, उन्होंने उस फ्रैक्शन को ज्वाइन कर लिया और उस फ्रैक्शन को लीड कर रहे थे एकनाथ शिंदे जी। एकनाथ शिंदे जी उसके बाद वहाँ के सीएम भी बन जाते हैं। उसके बाद उन सभी मेंबर्स के अगेंस्ट में डिस्क्वालिफिकेशन की प्ली डाली जाती है। डिस्क्वालिफिकेशन के मामले की सुनवाई महाराष्ट्र के असेंबली के स्पीकर कर नहीं रहे थे। सुप्रीम कोर्ट ने उन्हें फटकार भी लगाई और कहा कि जल्दी से जल्दी वो इस पूरे मामले की सुनवाई को फाइनल करें। और फाइनली थोड़े समय पहले महाराष्ट्र के असेंबली के स्पीकर ने इस पूरे मामले में अपना जो डिसीजन है उसे दे दिया, ये बोलते हुए कि वो जो 40 एमएलए हैं उन्हें डिस्क्वालीफाई नहीं कर रहे हैं। इनफैक्ट एकनाथ शिंदे का जो फ्रैक्शन है उसे ही असली शिवसेना माना जाएगा। उन्होंने जो बाकी एमएलए उद्धव बाला साहेब ठाकरे जी के फ्रैक्शन से थे उनको भी डिस्क्वालीफाई नहीं किया। तो ये कुल मिलाकर जो मामला निकल के आया उसमें एक बात तो क्लियर हो गई कि अब जो रियल शिवसेना है उसे एकनाथ शिंदे जी के फैक्शन के तौर पे रिकॉग्नाइज किया जाएगा। एंटी डिफेक्शन लॉ इस मामले में काफ़ी हाईलाइटेड रहा। एंटी डिफेक्शन लॉ 1985 में इनेक्ट किया गया था। इसके लिए हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में फिफ्टी सेकेंड अमेंडमेंट लाया गया था ताकि हम ऐसे लेजिस्लेटर्स को रोक सकें जो बात बात पर एक पार्टी के टिकट से इलेक्शन लड़ते हैं फिर दूसरी पार्टी ज्वाइन कर लेते हैं। अगर उन्होंने ऐसा किया तो उनका कैंडिडेचर ही रद्द कर दिया जाएगा, उनका पद ही समाप्त कर दिया जाएगा एमपी होने का या एमएलए होने का। जो टेंथ शेड्यूल है इसमें अगर टू थर्ड मेंबर्स चाहें तो एक साथ जाके मर्ज हो सकते हैं। इसमें देखो हमेशा सज़ा उस मेंबर को मिलती है जो पार्टी को ज्वाइन कर रहा है, पार्टी को कोई सज़ा नहीं मिलती है। अगर किसी मेंबर को डिस्क्वालीफाई कर दिया गया है इसका मतलब ये नहीं कि वो वापस इलेक्शन नहीं लड़ सकता, वो वापस इलेक्शन लड़ सकता है। प्रिसाइडिंग ऑफिसर फाइनल जजमेंट देते हैं और कोई स्पेसिफिक टाइमलाइन अभी तक डिसाइड नहीं की गई है, इसीलिए इसका काफ़ी मिसयूज भी हो जाता है। एंटी डिफेक्शन लॉ में कई सारे नियम हैं, जैसे मान लीजिए कि आपने पार्टी की विश के अगेंस्ट में वोट किया, आपने व्हिप ने जो इंस्ट्रक्शंस दिए हैं उनको फॉलो नहीं किया। हालांकि देखो पहले क्या हुआ करता था ना कि अगर वन थर्ड मेंबर्स पार्टी से डिफेक्ट कर जाएं तो डिफेक्शन नहीं माना जाता था, लेकिन बाद में 2003 में चेंज किया गया, बोला गया नहीं वन थर्ड तो बहुत कम होता है। छोटी पार्टीज हैं, मान लो कोई छोटा सा दल है उसमें केवल उनके पास 10 एमएलए ही हैं, तो उनमें से 4 एमएलए का निकल जाना is not a big deal, तो इसीलिए इसे घटा के फिर बढ़ा के इसे टू थर्ड किया गया कि नहीं वन थर्ड नहीं टू थर्ड अगर बाहर जाते हैं तो स्प्लिट माना जाएगा, तब ये नहीं माना जाएगा कि हाँ डिफेक्शन हुआ है।
तो K M Singh versus speaker of Manipur case आया था 2020 का, जिसमें ये बोला गया था सुप्रीम कोर्ट के द्वारा कि एक इंडिपेंडेंट ट्रिब्यूनल होना चाहिए जो कोई जज हेड करें, वो डिसाइड करें कि डिस्क्वालिफिकेशन क्या होना चाहिए, क्योंकि ये जुडिशियल रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है और स्पीकर अक्सर ये काम अच्छे तरीके से कर नहीं पाते हैं। ठीक है, नाउ गोइंग अहेड, यहाँ पर जो हमारा अगला आर्टिकल है वो एसर की एक स्टडी के बारे में है। एसर यानी कि annual status of education report, ASER report. इसका टाइटल इस बार रहा beyond basics. Beyond basics title के साथ ये रिपोर्ट पब्लिश की गई है। यहाँ पर 14 से 18 साल के बच्चों को इवैल्यूएशन में लिया गया है और उनकी एजुकेशनल स्टेटस को एसेस किया गया। किसने एसेस किया? ये काम किया है एक सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशन ने। सीधे सीधे कहूँ तो एक प्रकार का एनजीओ है ये और इसका नाम है प्रथम। तो प्रथम एनजीओ ये एसर रिपोर्ट रिलीज करता है। ये उन्होंने हाउस होल्ड सर्वे किया है 28 डिस्ट्रिक्ट्स में, 26 स्टेट्स में, और फाउंडेशनल रीडिंग मतलब बेसिक किताब विताब बच्चे पढ़ पा रहे हैं कि नहीं, अरिथमेटिक एबिलिटी थोड़ा बहुत छोटा मोटा कैलकुलेशन वो कर पाएंगे कि नहीं जो डेली लाइफ के लिए ज़रूरी होता है, और इसे पता करने के लिए 34,000 स्टूडेंट्स के बीच में ये इवेल्युएशन किया गया। यहाँ पर हमने ये कोशिश की कि हम देखें कि वो किताब पढ़ पा रहे हैं कि नहीं और छोटा मोटा मैथमेटिकल कैलकुलेशन कर पा रहे हैं कि नहीं। 86% जो बच्चे रहे, जो 14 से 18 साल की उम्र के बच्चे थे, वो किसी न किसी एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन में इनरोल्ड हैं। चलो ये तो अच्छी बात है। जेंडर गैप हमें इनरोलमेंट में कम ही देखने को मिलता है, मतलब लड़के लड़कियां लगभग एक जैसे ही इनरोल किए गए हैं। परसेंटेज ऑफ यूथ जो इनरोल नहीं है, 14 साल की उम्र में लगभग ज़्यादातर बच्चे इनरोल्ड मिलेंगे, केवल 3% 4% बच्चे हैं जो इनरोल नहीं हैं। लेकिन 18 साल की उम्र तक आते आते हमें 32% बच्चे ऐसे मिलते हैं जो इनरोल नहीं हैं। ठीक है, इस एज ग्रुप के जो बच्चे हैं उसमें ज़्यादातर बच्चे हमें आर्ट्स और ह्यूमैनिटीज़ में इनरोल मिलते हैं। क्लास 11th या उसके ऊपर जब हम जाते हैं तो आधे से ज़्यादा बच्चे यानी कि 55% अबव बच्चे हमें आर्ट्स या ह्यूमैनिटीज़ में इनरोल मिलते हैं। लड़के तो देखो मेडिकल या इंजीनियरिंग की पढ़ाई के लिए जा रहे हैं, लेकिन अगर हम लड़कियों की बात करते हैं, गर्ल्स की बात करते हैं, तो वो ज़्यादातर ह्यूमैनिटीज़ के कोर्सेज ही पढ़ रही हैं। वो साइंस, टेक्नोलॉजी, इंजीनियरिंग या मैथमेटिकल स्ट्रीम में कम ही हैं। जैसे विमेन या गर्ल्स केवल 28% ही हैं जो कि एस टी ई एम स्टेम बोलते हैं इसको शॉर्ट में, स्टेम फील्ड बोला जाता है, S T E M STEM. तो कंपोजिट ये पूरी फील्ड है जिसमें science, technology, engineering and mathematics. इसमें जो बॉयज़ हैं वो तो आपको 36% मिल जाएंगे एनरोल, लेकिन गर्ल्स आपको केवल 28% मिलेंगी। मतलब लड़कियां नॉन टेक्निकल फील्ड ज़्यादा चूज़ कर रही हैं या उन्हें उस तरीके से पढ़ाया जा रहा है। बेसिक एबिलिटी को जब यहाँ पे एसेस किया गया कि वो, अ, इंग्लिश पढ़ पा रहे हैं नहीं, हिंदी पढ़ पा रहे हैं नहीं, लोकल लैंग्वेजेस में पढ़ पा रहे हैं नहीं, तो उसमें हमें कुछ बहुत कंसर्निंग देखने को मिला है। कंसर्निंग ये है कि केवल 25% बच्चे ऐसे हैं जो क्लास 2 लेवल की जो किताबें हैं उनको पढ़ पा रहे हैं। मतलब 100 बच्चों को जब हमने लिया जिनकी उम्र 14 से 18 साल के बीच में है, तो 100 बच्चों में से केवल हमें 25 बच्चे ऐसे मिले, केवल 25% बच्चे ऐसे मिले जो क्लास 2 के लेवल तक की किताब फ्लुएंसी के साथ अपनी रीजनल लैंग्वेज में पढ़ पा रहे हैं। लगभग आधे बच्चे, 50% बच्चे स्ट्रगल कर रहे हैं बेसिक कैलकुलेशन में। अगर हम उन्हें 3 डिजिट का कोई एक नंबर देते हैं और कहते हैं कि आप उसको डिवाइड करो 1 डिजिट के साथ, तो वो नहीं कर पा रहे हैं। रीज़न भी जैसे मैं कह रहा हूँ सिंपली कि मैंने उनसे कहा 150 है, इसको 3 से डिवाइड करो, कितना आएगा आंसर, वो नहीं बता पा रहे हैं कि 150 को आप 3 से डिवाइड करोगे तो क्या आंसर आएगा। मतलब आप 3 डिजिट का कोई भी नंबर उनको 1 डिजिट से डिवाइड करने को दे रहे हो तो वो नहीं कर पा रहे हैं। ये प्रॉब्लम आ रही है। उनके पास वो बेसिक स्टैंडर्ड भी नहीं है, मतलब वो किताबें भी वो नहीं पढ़ पा रहे हैं जो थर्ड या फोर्थ में इंट्रोड्यूस कर दी जाती हैं। हालांकि इंग्लिश ज़्यादातर 73% बच्चे पढ़ पाए हैं और 90% जो यंगस्टर्स हैं, अब देखो बाकी सारी एक तरफ हैं बातें, लेकिन ये बच्चे जो बेसिक कैलकुलेशन नहीं कर पा रहे हैं, मैथमेटिक्स सॉल्व नहीं कर पा रहे हैं, किताबें नहीं पढ़ पा रहे हैं, इनमें से 90% बच्चों के पास स्मार्टफोन्स हैं और वो जानते हैं कि उसे कैसे चलाना है, क्योंकि वो तो उनको 6 महीने की उम्र में ही पकड़ा दिया जा रहा है अब तो, ठीक है। तो स्मार्टफोन्स वो जानते हैं। तो एसर की ये पूरी रिपोर्ट है जो अभी हाल फिलहाल में आई है, आज के the hindu में ये पब्लिश्ड है, मैंने आपको बता दी है। यहाँ पर देखो जो हमारा अगला आर्टिकल है that is about Paramyrothecium indicum. Kerala के फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट के जो वैज्ञानिक हैं थ्रिसुर में और बीएचयू वाराणसी के जो साइंटिस्ट हैं plus botanical survey of India, इन लोगों ने अंडमान एंड निकोबार के आइलैंड में एक नई स्पीसीज सर्च की है फंगस की, ठीक है। देखो ये botanical survey of India Andaman and Nicobar का है, जो सर, जो फंगस मिला है वो केरला में मिला है, ठीक है। तो केरला में ये मिला है, इसका नाम है पैरामाइरोथेसियम इंडिकम। इंडिकम का मतलब इंडिया से है। देखो जो पीछी वझानी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है थ्रिसुर डिस्ट्रिक्ट केरला की, वहां पर ये हमें मिला है फंगस, ठीक है। ये फंगस फाइटोपैथोजेनिक कैटेगरी का है, मतलब ये पौधों में डिसीज भी कॉज कर सकता है। इंडिकम का मतलब इंडिया है। पैरामाइरोथेसियम ये जो पत्ते हैं उनको खराब कर देता है, उनको डिस्ट्रॉय करना शुरू कर देता है। हालांकि इसका एक इस्तेमाल वीड्स को कंट्रोल करने के लिए भी किया जा सकता है, मतलब थोड़ा बहुत पॉजिटिव यूज भी हम कह सकते हैं, ठीक है। नाउ पैरेलली अगर हम पीछी वझानी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी की बात करते हैं तो ये केरला में है। 1958 में इसे स्टैब्लिश किया गया था। सेकंड ओल्डेस्ट वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है केरला में। यहाँ पे Bengal tiger, Indian gaur, Asian elephant, dholes, flying squirrel ये सब मिल जाते हैं। इनवर्टिब्रेट्स में काफ़ी डाइवर्सिटी है, 25 स्पाइडर की, 50 मॉथ की स्पीसीज मिल जाएगी। ये देखिए जो पुराना एक चिमोनी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी हुआ करता था उसी का हिस्सा हुआ करता था, ठीक है। चलिए जो हमारा लास्ट आर्टिकल है that is about Pakki Paga hornbill festival. Pakki Paga hornbill festival का ये 9th एडिशन है जो अभी अरुणाचल प्रदेश में ऑर्गेनाइज किया जा रहा है। आज शुरू हो गया है, आज से लेकर कल और परसों 20 तारीख तक ये चलेगा, ठीक है। तो 2015 में देखो पहली बार जो नीशी ट्राइब के लोग हैं उन्होंने हॉर्नबिल को बचाने के लिए, उसे कंजर्व करने के लिए इस फेस्टिवल की शुरुआत की थी।
इसका एम था इको टूरिज्म को बढ़ावा देना, लाइवलीहुड अपॉर्चुनिटीज को इंश्योर करना पक्के रीजन में। 2022 की थीम थी let our hornbill remain, highlighting ताकि वो जो उनको बचाने के एफर्ट्स हैं उनको हाईलाइट कर सकें। पक्के टाइगर रिजर्व के ऊपर यूपीएससी ने क्वेश्चन 2017 में पूछा हुआ है, तो टाइगर रिजर्व वगैरह पे क्वेश्चन यूपीएससी पूछती रहती है। ईस्ट कामेंग डिस्ट्रिक्ट जो अरुणाचल प्रदेश का है वहां पर ही आपको मिलेगा। यहाँ पर टेंगा, डोईमारा रिजर्व फॉरेस्ट और नामेरी टाइगर रिजर्व इसके आसपास मिलेंगे। ये ट्रांजिशन जोन आपको मिलेगा इंडिया और म्यांमार इको रीजन का। नॉर्थ में ब्रह्मपुत्रा नदी है और tropical evergreen semi evergreen forest आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। नीशी ट्राइब की बात करते हैं तो ये ट्राइब आपको ईस्टर्न भूटान और अरुणाचल प्रदेश में मिल जाएगी। तिब्बतो ब्राह्मण लैंग्वेज ये लोग बोलते हैं और स्लैश एंड बर्न एग्रीकल्चर को ये फॉलो करते हैं, मतलब ज़मीन को जलाते हैं, वहाँ पर एग्रीकल्चर करते हैं और फिर एक दूसरी ज़मीन को वापस से जलाकर वहाँ पर एग्रीकल्चर करते हैं। तो एक ट्रेडिशनल कम्युनिटी है ये, ठीक है। जो लास्ट सेशन में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि आपको बताना है कौन सा जो फेमस प्लेस है किस रिवर के किनारे है, उसको मैच करना था, तो पहला और दूसरा यहाँ पे करेक्ट है। आज का सवाल एंटी डिफेक्शन लॉ के बारे में है, 2022 में क्वेश्चन पूछा जा चुका है। लॉ में ये बताया गया है कि कोई भी जो नॉमिनेटेड लेजिस्लेचर है वो छः महीने तक पार्टी ज्वाइन नहीं कर सकता। दूसरा कि डिस्क्वालिफिकेशन के लिए कोई टाइम फ्रेम नहीं दिया गया है। आपको बताना है कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है और कौन सा स्टेटमेंट इनकरेक्ट है। क्यूआर कोड जिसकी मैं बात पहले कर रहा था वो ये है, आप इसे स्कैन करके मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं जहां पर आपको इस सेशन की पीडीएफ मिल जाएगी। हर दिन की तरह लास्ट में मैं आपको एक मैप बेस्ड क्वेश्चन देता हूं। तो ये है ऑस्ट्रेलिया, यहां पर है न्यूजीलैंड, लेकिन यहां पर कुछ ग्रुप ऑफ आइलैंड्स हैं जो कि एक कंट्री भी है। मैं ये चाहता हूं कि आप ये बताइए कि ये कौन सी कंट्री है और इसकी कैपिटल क्या है, जो बिल्कुल आपको ईस्ट में मिलती है, से नॉर्थ ईस्ट में मिलती है ऑस्ट्रेलिया के। इसका नाम आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए। और इसके साथ ही हमारा आज का ये सेशन समाप्त होता है। विद होप कि आपने सेशन को एंजॉय किया और current affairs की तैयारी आपकी एकदम बढ़िया चल रही है because of this session. तो इसी के साथ बहुत बहुत धन्यवाद, मिलते हैं कल के सेशन में। आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।